सब्सक्राइब करें इंडिया ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस न्यूज सबसे पहले पाने के लिए भारत के बारव मिराज 2000 जेट ने पाकस्तान में 1000 किलो के बम गिराए है हालांकि अब तक भारती वायो सेना की ओर सिर्फ उष्टीन नहीं की गई है सुद्रो के आधार पर कहा जा रहा है कि मिराज फाइटर जेट ने पाकस्तान के आतल की कैम्पों को तबाह कर दिया है पाकस्तान की सेना ने खुद इस बात को स्विकारा है कि भारत के विमान सीमा पार कर पाकस्तानी छेतर में गुसे तेर रात करीब साड़े तीन बजे भारतीय जेट ने पाकस्तान के भीतर कारवाही की जैश और अन्य आतल की संगठनों के लॉंच पैड को टारगेट दिया गया फुल्वामा हमले के बाद से भारत की ओर से बड़ी कारवाही के संकेत दिये जा रहे थे आतल के थितानों पर हमले में कितना नुकसान पहचा है इसका अभी ठीक ठीक आकलंग किया जाना बाकी है कश्मीर में L.O.C. पर तनाव की स्थिती हो रही है एर फोस बेस में हाई एक्टिविटी देखी जा रही है अभी ये देखना होगा पाकस्तान इस कारवाही का इस तरह जबाप रिता है अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपनी व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं इंडिया ट्रांडिंग नीज के रिपोर्ट सिब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटे स्टोरी इंफरस्टिंग नीज के लिए